नमस्कार, SBT News में आपका स्वागत है। पेश है 25 सितंबर रविवार सुबह सवा छह बजे राजस्थान की बड़ी खबरें। सबसे पहले एक नजर डालते हैं आज की हेडलाइंस पर। राजस्थान सरकार की स्कूटी योजना को लेकर आई बड़ी खबर। मेडिकल college निर्माण में लापरवाही ने ली दो मजदूरों की जान। एटफ से 6000 करोड़ की योजना के लगेंगे पंख। साढ़े चार लाख रुपए लेकर विवाह रचाने वाली युवती घर से गहने लेकर भागी। और नीमराना क्षेत्र में लगातार बारिश ने जनजीवन किया अस्त व्यस्त। और अब खबरें विस्तार से। बालिका शिक्षा प्रोत्साहन को लेकर मुख्यमंत्री अशोक गहलोत लगातार निर्णय कर रहे हैं। बालिकाओं को फ्री शिक्षा सहित कई छूट दी जा रही है ताकि लोग लड़कियों को पढ़ाई के लिए school भेजें। अब गहलोत सरकार ने बड़ा निर्णय किया है। उन्होंने अब कालीबाई भील मेधावी छात्रा स्कूटी योजना में शामिल सभी स्कूटी योजनाओं में वितरित की जाने वाली स्कूटी पर भारी छूट दी है। इस स्कूटी के पंजीयन शुल्क, एक बार कर, सरचार्ज और ग्रीन टैक्स में पूर्णतः छूट प्रदान की है। गहलोत ने इस संबंध में परिवहन एवं सड़क सुरक्षा विभाग की प्रस्तावित अधिसूचना को मंजूरी प्रदान की है। sriganganagar शहर में सूरतगढ़ रोड पर निर्माणाधीन मेडिकल college की निर्माण एजेंसी और ठेकेदार की लापरवाही ने अब तक दो मजदूरों की जान ले ली है। इसके बाद भी निर्माण कार्य के दौरान सुरक्षा की कोई समुचित व्यवस्था नहीं की गई है। अगर कार्यस्थल पर मजदूरों की सुरक्षा को लेकर किए गए सुरक्षा प्रबंधों की बात की जाए तो कहीं भी गाइडलाइन या नियमों की पालना नहीं हो रही है। सुरक्षा को लेकर ना तो निर्माण एजेंसी आरएसआरडीसी गंभीर है और ना ही निर्माण करवाने वाले ठेकेदार। सुरक्षा लापरवाही के चलते गत दिवस 23 सितंबर को बिहार के खगड़िया के कासिमपुर के 19 वर्षीय युवक शिव मंदन की निर्माणाधीन मेडिकल college में काम करते समय छज्जे से गिरने से मौत हो गई। इस हादसे को लेकर मृतक के भाई रुपेश चौधरी की रिपोर्ट पर सदर थाना पुलिस ने मामला दर्ज किया है। इससे पहले निर्माण कार्य के दौरान गिरने से एक महिला श्रमिक की भी मौत हो चुकी है। मेडिकल college के निर्माण में मजदूरों की सुरक्षा व्यवस्थाओं पर उंगली उठाते हुए श्रमिक संगठनों के प्रतिनिधियों का कहना है कि मेडिकल college से हमें इलाज का लाभ तो बाद में मिलेगा, मगर लापरवाही ने पहले ही दो मजदूरों की जान ले ली। देश और भीलवाड़ा टेक्सटाइल उद्योगों के विकास के लिए वरदान मानी जाने वाली टेक्सटाइल अपग्रेडेशन फंड योजना का अंतिम प्रारूप एटफ योजना फिर से एक अप्रैल 2023 से लागू होगी। इसकी स्वीकृति वस्त्र सचिव उपेंद्र सिंह ने देते हुए फाइल को वस्त्र मंत्री पीयूष गोयल को भेजे हैं। वहां से स्वीकृति मिलते ही देश में ठहरा हुआ औद्योगिक विकास फिर से गति पकड़ सकेगा। वहां भीलवाड़ा में इस योजना के बंद होने के बाद लगभग 6000 करोड़ से अधिक के प्रोजेक्ट ठंडे बस्ते में चले गए थे, उनको भी फिर से पंख लगेंगे। वस्त्र सचिव उपेंद्र सिंह ने इसका खुलासा Mewar chamber of commerce and industries के महासचिव आर के जैन को टेलीफोन वार्ता के दौरान किया है। राजस्थान के भीलवाड़ा जिले में साढ़े चार लाख रुपए लेकर नाता विवाह करने वाली युवती द्वारा पति के घर से गहने चुराकर भाग गई है। जिले के बदनौर थाना क्षेत्र में आरोपी युवती सहित आधा दर्जन लोगों के खिलाफ मामला दर्ज किया गया है। धोखाधड़ी का शिकार युवक पहले से शादीशुदा है, लेकिन उसकी कोई संतान नहीं है। इसी का फायदा उठाकर आरोपितों ने उसे जाल में फंसाकर ये नाता विवाह करवाकर धोखाधड़ी की। पुलिस मामले की जांच कर रही है।
राजस्थान में अलवर ज़िले के नीमराना क्षेत्र में बीते तीन दिनों से हो रही लगातार बारिश ने किसानों की मुश्किलें बढ़ा दी है। खेतों में पानी भर जाने से बाजरे की फ़सल खराब हो गई। बारिश से नीमराना उपखंड क्षेत्र में बुआई के मुकाबले पैदावार में अधिक गिरावट आने की संभावना है। ज़िले भर में खरीफ की फ़सल बाजरे की कटाई जारी है, लेकिन पिछले तीन दिन से लगातार हो रही बारिश से खेतों में पानी भर जाने से बाजरे, ज्वार, कपास की फ़सल चौपट हो गई है। पीएम नरेंद्र मोदी एक अक्टूबर को भारत में 5G सर्विस लॉन्च करेंगे। सरकार के राष्ट्रीय ब्रॉडबैंड मिशन ने ट्वीट कर इसकी जानकारी दी है। इसमें कहा गया है कि भारत के डिजिटल परिवर्तन और कनेक्टिविटी को नई ऊंचाइयों पर ले जाते हुए पीएम मोदी एक अक्टूबर को इंडिया मोबाइल कांग्रेस में 5G सेवाओं को शुरू करेंगे। राजस्थान में भ्रष्टाचार निरोधक ब्यूरो ने जयपुर और अलवर में विभिन्न जगहों पर एक साथ कार्यवाही करते हुए एक विकास अधिकारी सहित चार लोगों को पाँच लाख रुपए की रिश्वत के मामले में गिरफ़्तार किया है। ब्यूरो के महानिदेशक भगवान लाल सोनी ने बताया कि एसीबी की विशेष अनुसंधान इकाई जयपुर को परिवादी द्वारा शिकायत दी गई कि उसकी फर्म द्वारा पंचायत समिति राजगढ़ क्षेत्र में ट्यूबवेल खुदाई के लिए किए गए कार्यों के बकाया 14 लाख के बिलों के भुगतान करवाने में कमीशन के रूप में मध्यस्थ लोकेश मीणा एवं जयप्रकाश सिंह द्वारा पंचायत समिति राजगढ़ में ब्लॉक विकास अधिकारी नेतराम के नाम पर परिवादी से 9 लाख रुपए रिश्वत राशि की मांग कर रहा है। राजस्थान पीटीईटी परीक्षा के लिए आवेदन करने वाले अभ्यर्थियों के लिए ज़रूरी खबर है। दरअसल दो वर्षीय बीएड के लिए ऑनलाइन आवेदन करने तथा काउंसलिंग शुल्क जमा करने की अंतिम तिथि 27 सितंबर 2022 है। ऐसे में जिन इच्छुक अभ्यर्थियों ने अभी आवेदन नहीं किए हैं, वो आधिकारिक वेबसाइट के माध्यम से आवेदन कर सकते हैं। सफल आवेदन करने वाले अभ्यर्थी उनतीस सितंबर तक बीएड college का चयन ऑनलाइन कर सकेंगे। आपको बता दें कि राजस्थान पीटीईटी का फर्स्ट सीट अलॉटमेंट पाँच अक्टूबर को जारी किया जाएगा। खेल एवं युवा मामला मंत्रालय की ओर से शनिवार को राष्ट्रपति भवन के दरबार हॉल में राष्ट्रीय सेवा योजना पुरस्कार समारोह का आयोजन किया गया। इस समारोह में राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने अलवर के बाबू शोभाराम राजकीय कला college की एनएसएस कार्यक्रम अधिकारी डॉक्टर सरोज मीणा व college प्राचार्य डॉक्टर लवलीना व्यास को ट्रॉफी, प्रशस्ति पत्र व साढ़े तीन लाख रुपए बतौर पुरस्कार देकर सम्मानित किया। कार्यक्रम अधिकारी को प्रशस्ति पत्र व डेढ़ लाख रुपए और college को दो लाख रुपए व ट्रॉफी प्रदान की गई। कार्यक्रम में देश भर के बयालीस लोगों को पुरस्कार दिया गया। राजस्थान का अगला मुख्यमंत्री कौन होगा, ये सवाल जयपुर से लेकर दिल्ली तक पूछा जा रहा है। सीएम की रेस में सबसे आगे सचिन पायलट का नाम चल रहा है, लेकिन अभी तक तस्वीर साफ़ नहीं हुई है। इसी बीच मुख्यमंत्री अशोक गहलोत कांग्रेस के राष्ट्रीय अध्यक्ष पद के लिए नामांकन पत्र दाखिल करने वाले हैं। अशोक गहलोत की ओर से मुख्यमंत्री पद से इस्तीफा देने की चर्चाएँ भी जोरों पर है। इस पर चिकित्सा और स्वास्थ्य मंत्री परसादी लाल मीणा ने कहा कि मुख्यमंत्री अशोक गहलोत का कांग्रेस का राष्ट्रीय अध्यक्ष बनना देश के लिए बड़े ही गर्व की बात है। इसी के साथ उन्होंने कहा कि सभी विधायक और मंत्री अशोक गहलोत के साथ कंधे से कंधा मिलाकर खड़े हुए हैं।
जयपुर की शीला माता मंदिर में नवरात्रि के दौरान मेला बढ़ता है, जिसमें बड़ी संख्या में श्रद्धालु आते हैं। ऐसे में श्रद्धालुओं की सुरक्षा को देखते हुए पर्यटन विभाग ने आमेर महल में 25 अक्टूबर से 6 अक्टूबर तक हाथी की सवारी बंद करने का फैसला किया है। आमेर महल अधीक्षक पंकज धीरेन्द्र ने बताया कि शारदीय नवरात्र में हजारों की तादाद में श्रद्धालु आमेर स्थित शिला माता मंदिर के दर्शन करने के लिए पहुंचते हैं। ऐसे में भीड़ को देखते हुए हाथी सफारी को फिलहाल बारह दिनों के लिए बंद किया गया है, ताकि किसी भी प्रकार की अनहोनी को रोका जा सके। राजस्थान के सरकारी स्कूलों में अधिकारी केवल प्रदेश में टॉप आने को लेकर उत्साहित भले ही नजर आए, लेकिन शिक्षा महकमे में स्थितियां विद्यार्थियों के प्रवेश को लेकर बेहद गंभीर है। यही कारण है कि अधिकारियों की ओर से उचित मॉनिटरिंग नहीं किए जाने के कारण नामांकन औंधे मुंह गिर गया। आपको बता दें कि पिछले सत्र में पूरे प्रदेश में एक करोड़ के लगभग नामांकन पहुंच गया था, लेकिन इस सत्र के आते आते पाँच लाख का नामांकन कम हो गया। विभागीय स्तर पर नामांकन वृद्धि के लिए किए जा रहे प्रयास नाकाफी साबित हो रहे हैं। राजस्थान के झुंझुनू जिले में दो दिन से हो रही बरसात ने खेतों में खरीफ की फसल का नुकसान पहुंचाना शुरू कर दिया है। जिले के गांव में हुई बरसात से खेतों में कटी पड़ी बाजरे, मूंग, चवला में पानी भर गया। कृषि विभाग के उपनिदेशक डॉक्टर राजेंद्र लांबा ने बताया कि बरसात से बाजरा, मूंग, मोठ आदि में नुकसान की संभावना है, जबकि ग्वार, मूंगफली व बाद में बोए गए बाजरे में नुकसान नहीं है। किस क्षेत्र में कितना नुकसान हुआ है, इसका गिरदावरी रिपोर्ट आने के बाद ही पता चलेगा। राजस्थान के राज्यपाल कलराज मिश्र रविवार से उत्तर प्रदेश के तीन दिवसीय प्रवास पर रहेंगे। श्री मिश्र रविवार सुबह जयपुर से राजकीय विमान से गोरखपुर के लिए रवाना होंगे। वो वहां दीनदयाल उपाध्याय गोरखपुर विश्वविद्यालय में राष्ट्रीय चेतना उत्सव में शिरकत करेंगे और गोरखनाथ मंदिर में दर्शन करेंगे। राजस्थान के भीलवाड़ा में आईटीसी कंपनी के एजेंट का पांच नकाबपोश हथियारबंद अपहरणकर्ताओं ने अपहरण कर पाँच करोड़ रुपए की फिरौती मांगने से पुलिस महकमे में हड़कंप मच गया। पुलिस ने इस मामले को बिना देर किए कोदूकोटा के निकट पीछा कर तीन अपहरणकर्ताओं को दबोच लिया, जबकि दो मौके से भागने में सफल रहे। पकड़े गए अपहरणकर्ताओं से हथियार बरामद किए गए हैं और अपहृत व्यवसायी को सुरक्षित मुक्त करा लिया गया है। अपहरणकर्ता भीलवाड़ा के ही हैं। इनका पूर्व में अपराधों में हाथ रहा है। इनके कुछ और साथियों के मिले होने की आशंका है। तो फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही, फिर हाजिर होंगे कुछ और बड़ी खबरों के साथ।
अगर आप भी अपने आसपास की छोटी बड़ी और महत्वपूर्ण खबरों से अपडेट रहना चाहते हैं तो सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल SBT News को और प्रेस कीजिए बेल आइकन पर।